Friends, welcome back on my YouTube channel HK_Classes. It is a part of USM_Coaching. Friends, आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं Noun और Gender के बारे में और काइंड्स ऑफ Gender के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं what is the definition of gender, gender की परिभाषा के बारे में। तो gender, the noun which denotes male और female sex is called gender. Means संज्ञा जो पुरुष या महिला के लिंग का बोध कराती है उसे लिंग कहते हैं। अब बात करते हैं काइंड्स ऑफ Gender की। तो there are four kinds of gender. First is masculine gender, second feminine gender, third common gender, fourth neuter gender. बात करते हैं फर्स्ट काइंड की, masculine gender, Hindi means pulling. इसकी डेफिनेशन है the noun which denotes male sex is called masculine gender. संज्ञा जो पुरुष के लिंग का बोध कराती है उसे पुल्लिंग कहते हैं। अतः जितने भी मेल सेक्स वाले होंगे वो मस्कुलाइन Gender में आते हैं। सच एज जैसे कि बॉय, फादर, पीकॉक, हॉर्स, ये सारे मस्कुलाइन Gender है। नेक्स्ट है सेकेंड नंबर फेमिनाइन Gender, स्त्रीलिंग। इसकी डेफिनेशन है the noun which denotes female sex is called feminine gender. संज्ञा जो स्त्री के लिंग का बोध कराती है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। अतः जितने भी फीमेल सेक्स होंगे वो फेमिनाइन Gender में आते हैं। सच एज जैसे कि girl, mother, peahen, mare. Third number पे है कॉमन Gender, उभयलिंगी। डेफिनेशन है the noun which does not specify the sex but only indicates a living thing is called common gender.
संज्ञा जो लिंग को निर्दिष्ट नहीं करती है लेकिन केवल एक जीवित चीज को इंगित करती है उसे उभयलिंगी कहते हैं। इसको उभयलिंगी को द्विलिंगी भी बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर मेल और फीमेल में डिफरेंस नहीं किया जाता है। सच एज स्टूडेंट, अब स्टूडेंट मेल भी हो सकता है और फीमेल भी हो सकता है। टीचर, टीचर मेल भी हो सकता है और फीमेल भी। थीफ है, फेल मेल भी हो सकता है और फीमेल भी। एनिमी है तो एनिमी भी क्या हो सकता है, मेल और फीमेल दोनों हो सकते हैं। फोर्थ नंबर की बात करते हैं न्यूट्रल जेंडर, नपुंसकलिंग। The noun which denotes a non-living object is called neuter gender. संज्ञा जो एक निर्जीव वस्तु का बोध कराती है उसे नपुंसकलिंग कहते हैं। मीन्स जितने भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट होंगे वो न्यूटर जेंडर में आएंगे। सच एज जैसे कि pen, table, tree, book, room, TV, ये सारे के सारे न्यूटर जेंडर हैं। नेक्स्ट बात करते हैं rules of forming the feminine gender, स्त्रीलिंग की रचना करने के नियम। मीन्स मस्कुलाइन जेंडर को किस प्रकार से फेमिनाइन जेंडर में चेंज करते हैं। Rule number first, masculine noun के बाद ई डबल एस लगाने से फेमिनाइन नाउन बनाया जा सकता है। First example, author plus E double S मिलकर बनते हैं ऑथरेस। तो ऑथर मीन्स होता है लेखक और ऑथरेस मीन्स लेखिका। सेकंड नंबर है host plus E double S, hostess. तो होस्ट है मालिक और होस्टेस मालकिन। Third number poet plus E double S, poetess. और इसी तरीके से fourth number lion plus E double S, lioness. तो हमारे जितने भी यहाँ पे मस्कुलाइंस है उन सब के साथ हमने ई डबल एस लगाकर उनका फेमिनाइन बनाया है। इसके अंदर एक एक्सेप्शंस भी है, अपवाद, God plus E double S, goddess.
अब यहाँ पे क्या हुआ है, जो डी था वो सिंगल था, बट जैसे ही उसको हमने फेमिनाइन में चेंज किया वहाँ पे उसको डबल करके किया है, तो यहाँ पे ये एक्सेप्शंस है। बाकी ऊपर वाले में हमने किसी में भी कोई डबल लेटर नहीं किया है, सिंगल ही रखा है। नेक्स्ट रूल नंबर सेकंड, कुछ मस्कुलाइन शब्दों के अंतिम वोवेल को हटाकर उनके साथ ई डबल एस जोड़ने से फेमिनाइन Noun बन जाता है। फर्स्ट एग्जाम्पल है actor plus E double S, feminine बना एक्ट्रेस। इसका एक्टर का जो लास्ट वोवेल है वह ओ है, दिखाई दे रहा होगा लास्ट वोवेल ओ। इसको हटाकर हमने ई डबल एस लगाया है, जबकि जो फर्स्ट रूल था उसके अंदर हम किसी भी वोवेल वगैरह को या कॉन्सोनेंट वगैरह को नहीं हटा रहे थे, लेकिन सेकंड नंबर रूल में ये अलग है, इसके अंदर लास्ट वोवेल को हटाकर फिर ई डबल एस लगाया जाता है। Second number example editor, editor का लास्ट वोवेल ओ है plus E double S editress. इसी तरीके से थर्ड नंबर टाइगर, टाइगर का लास्ट वोवेल ई है plus E double S tigress. Fourth number waiter, waiter का लास्ट वोवेल ई है plus E double S waitress. Fifth number negro, negro का लास्ट वोवेल ओ है निग्रेस। इस तरीके से लास्ट वोवेल को हटाकर और ई एस लगाकर आप मस्कुलाइन Noun को फेमिनाइन Noun में बदल सकते हैं।
नेक्स्ट बात करते हैं रूल नंबर थर्ड की। कुछ मस्कुलाइन शब्दों के अंतिम वोवेल एवं उसके पहले आने वाले कॉन्सोनेंट को हटाकर ई डबल एस जोड़ने से फेमिनाइन Noun बन जाता है। For example first number abbot, A double B O T, तो इसका लास्ट वोवेल है ओ और उससे पहले आने वाला consonant T plus E S, तो ओ और टी हट जाएंगे, उसकी जगह ई डबल एस लग जाएगा, तो क्या बनेगा एबेस। एबट का मीन्स होता है महंत और एबेस का मीन्स होगा महंतीन। सेकंड नंबर है murderer plus E double S, murderer का लास्ट वोवेल है ई और उससे पहले आने वाला कॉन्सोनेंट है आर, ये दोनों ही हट जाएंगे, उनकी जगह पे क्या लग जाएगा ई डबल एस, तो बन जाएगा मर्डरेस।
Third number governor plus E double S. Governor का लास्ट वोवेल ओ है और उससे पहले आने वाला कॉन्सोनेंट आर, ये दोनों हटके इनकी जगह पे लग जाएगा ई डबल एस और बन जाएगा गवर्नेस। इस प्रकार आप इनका फेमिनाइन नाउन बना सकते हैं। इसके अंदर कुछ एक्सेप्शन भी हैं, जैसे emperor plus E double S. Emperor का लास्ट वोवेल ओ है और उससे पहले आने वाला आर है, लेकिन इन दो को हटाने के साथ साथ इसका और आगे आने वाला वोवेल भी हट जाता है और कुछ इस तरीके से उसका फेमिनाइन बनता है एम्पेरेस। एम्पेरेस मतलब हो गया साम्राज्ञी, E M P R E double S. Next है ड्यूक। ड्यूक का पूरा चेंजिंग तरीके से बनता है डचीज। तो इस प्रकार इसके अंदर दो एक्सेप्शन भी है। नेक्स्ट बात करते हैं रूल नंबर फोर्थ की। कुछ कंपाउंड नाउन्स के मस्कुलाइन शब्दों के फर्स्ट वर्ड में परिवर्तन करके फेमिनाइन नाउन बनाया जाता है। जो कंपाउंड नाउन होता है वह दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स के साथ जुड़कर बना हुआ होता है, तो इसका जो फर्स्ट वर्ड होता है उसके अंदर हम चेंजिंग करके उसका फेमिनाइन नाउन बना सकते हैं। For example first number bull calf, इसका जब आप फेमिनाइन बनाओगे तो इसका बनेगा काउ काफ। तो बुल जो इसका फर्स्ट वर्ड था उसकी जगह पे आपको क्या लगा देना है, काउ। बुल काफ का मतलब हो गया बछड़ा और काउ काफ का मतलब हो गया बछड़ी। Second number man servant, man की जगह आपको चेंजिंग करके मेड कर देना है, तो इसका बन जाएगा मेड सर्वेंट। मैन सर्वेंट नौकर और मेड सर्वेंट नौकरान। Third number he goat, he goat का मीन्स होता है बकरा। ही गोट आगे आपको कर देना है सी, तो ही का वैसे भी फेमिनाइन सी ही होता है, तो ही की जगह क्या लगाना है आपको, सी लगाना है और इसका क्या बना देना है सी गोट, तो इसका मीन्स हो जाएगा बकरी। फोर्थ नंबर है son in law. Son in law का मीन्स होता है दामाद। अब सन इन लॉ की जगह क्या लगा देना है, डॉटर इन लॉ। सन की जगह क्या लग गया, डॉटर, और क्या बन गया, डॉटर इन लॉ। इस प्रकार से आप कंपाउंड नाउन के मस्कुलाइन के फर्स्ट लेटर में चेंजिंग करके आप उसका फेमिनाइन नाउन बना सकते हैं।
नेक्स्ट रूल नंबर फिफ्थ, कुछ कंपाउंड नाउन्स के मस्कुलाइन शब्दों के सेकेंड वर्ड में परिवर्तन करके फेमिनाइन नाउन बनाया जाता है। फर्स्ट में हमने फोर्थ नंबर रूल में पढ़ा था कि फर्स्ट वर्ड में परिवर्तन करके बनाया जाता है। अब इसके अंदर पढ़ रहे हैं सेकंड वर्ड में परिवर्तन करके भी उसका फेमिनाइन बनाया जा सकता है। फर्स्ट एग्जाम्पल है ग्रैंडसन। तो यहाँ पे जो लास्ट वर्ड है सन, वहाँ पे आपको डॉटर लगा के इसका ग्रैंड डॉटर बना देना है, तो ग्रैंड सन का अपने आप फेमिनाइन बन जाएगा। तो grandson, grand daughter. Second number washerman, तो उसका बन जाएगा वॉशर वुमेन, मैन की जगह क्या लग जाएगा वुमेन। थर्ड नंबर पीकॉक, इसका बनेगा पी हैन, जहां पे कॉक था वहां पे हैन लग जाएगा। Fourth number step brother, step brother की जगह लग जाएगा स्टेप सिस्टर, ब्रदर हट गया उसकी जगह क्या लग गया सिस्टर। इस प्रकार से Compound Noun के सेकंड वर्ड में परिवर्तन करके भी उसका फेमिनाइन बनाया जा सकता है।
Next rule number six, different word का यूज करके भी मस्कुलाइन नाउन को फेमिनाइन नाउन में बदलते हैं। There is no rule for such words, और ऐसे शब्दों के लिए कोई नियम नहीं है। For example first number lad, lad का फेमिनाइन हुआ लेस। लेड का मीन्स होता है लड़का और लेस का मीन्स हुआ लड़की।
जेंटलमैन, जेंटलमैन को हम चेंज कर देते हैं लेडी में। Third number nephew, nephew change हो जाता है निस में। वैसे fourth number hero, heroine. Fifth number monk, nun. Six number ram, ewe. Seventh number sire, dam. Eighth number wizard, witch. Ninth number sultan, sultana. Ten number drake, डक।
इस प्रकार इन सिक्स रूल से हम मस्कुलाइन नाउन को फेमिनाइन नाउन में चेंज कर सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार का इस कॉन्सेप्ट में कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट अस, और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो please like, share and subscribe our channel and press the bell icon for latest updates.